तो हमारे चूजों की फीड खतम हो गई थी तो इसलिए सुबा होते ही मैं पहुँच गया फीड मिल और यहां पहुँचकर मुझे थोड़ी देर इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि मुझसे पहले किसी और की फीड यहां पर लोड हो रही थी और मैंने लेने हैं टोटल एट बैक्स और यह एट बैक्स इन्होंने अच्छे से रिक्षे में रखवा दिये और इनको लोड करकर मैं निकल गया घर के लिए घर लाकर इन सारे बैक्स को अनलोड किया और अब बारिती हमारी अन्डो वाली मुर्गियों की shifting की क्योंकि अन्डो वाली मुर्गियों का cage अलग होता है और इस cage के अंदर यह बहुत जादा अंडे तोड रही थी तो बिना देर किये इन सब को मैंने पकड़ना शुरू कर दिया और इनको crate में load करकर मैं लेकर आगिया अपने घर और अब shift करना है इनको इनके new cage में और तक्रीबन 5 मिनट के अंदर ये सारी के सारी मुर्गिया मैंने new cage के अंदर shift कर दी और shifting के बाद next day जब ने अपनी अंडो वाली मुर्गियों के पास आया तो इन्होंने अच्छे खासे अंडे दिये हुए और एक भी अंडा ना ही तूटा हुआ था और ना ही गंदा था मतलब ये वाला काम तो होगी एकदम perfect अगर mini vlog पसंद आया हो तो वीडियो को like कर देगा और चैनल को follow कर देगा और अगर आब हमसे पूर्टी फार्मिंग सीखना जाते हैं तो